अब ही बोला था कि अगर हमें आपे माइंड पर स्टॉप करना है तो हम उसके लिए टाइम टेबर बना से लिए बट उस टाइम टेबर पर एक दिन, दो दिन, तीन दिन तो उस पर कंटिनियस्ली कैसे बग करें कि हम उस पर हमें शेकिलें स्टिक रहे है छोड़े ना उस पर कुछ चीजे करी और में नहीं कर पाए मैं इतनी वार ट्राइ किया मैं नहीं कर पाया मुझे लगता है मैं इस पर टिक नहीं पाऊंगा मैं टिक नहीं पाऊंगी बोलना क्या चाहिए अपने आपको नंबर एक कि मैं कर सकता हूं और मैं कर सकती हूं नंबर दो कि मैं करन है अगर आज मैं भी कुछ करने की सोचता हूँ तो कि थी नहीं होता हूं को किसके सप्ट करने का सूचा और उछ मेरे हाथ नहीं होगा आपके हाथ में नहीं है, there are lot of factors, lots and lots of factors, मानों आप तो अपने schedule पर पक्के हो, एकदम से घर में किशी की death हो गई, तो क्या होगा कुछ दिन के लिए, 15-20 दिन के लिए, schedule से out हो गए, अब वापिस से schedule पर आना है, तो बड़ी मेहनत करनी होगी, मेहनत एक गलत word है, willpower चाहिएगी, मेहनत मतलब यह कि आपको पत्थर नहीं तोड़ने है, अपने अंदर से अपनी willpower को strong करना है, तो इस तरह ऐसे आप गिरोगे, बार बार, जैसे ही आप कुछ सही करने की कोशिश करोगे, प्रॉब्लम्स आएंगी, लेकिन बार बार उस वक्त अपने आपको क्या बोलना है, मेरी जो पावर्स है वो infinite, I am different, यह भी बड़ा पावफुल वर्ड है, तो इस दुनिया से, यह ज़रूरी है, तो आपके अंदर यह नहीं आया, तो आप कुछ भी इस दुनिया से अलग नहीं कर पावगे लाइफ पे, अलग नहीं करोगो तो आपके साथ अलग होगा कैसे, वह होगा जो सब के साथ हो रहा है, सब के साथ क्या हो रहा है वो दिखी रहा है, बार से अस्ते होई चेहरे हैं लेकिन अंदर से सबकी लगी हुई है है कि नहीं रियालिटी है ना इस लाइफ ने उदेड़ के रख दिया है चारो तरफ से तो बढ़ो सिंपल है अपने आपको बोलना है मेरी इस बात को अपने गले उतारना है है मुझे दुनिया का नहीं पता है लेकिन मेरे अंदर इन्फाइनाइट पावर अगर मैं कुछ ठान लूँ तो मैं वो कर सकती हूं तो नहीं कोई पॉजिटिव अचीवमेंट्स होगे आपकी लाइफ के वह अपने आपको याद दिलाओ कुछ ऐसा आपने किया होगा कुछ ऐसा आप करते होगे जो और लोग नहीं कर सकते हैं तो सकता आपकी आवाज बहुत अच्छी हो आप गाने में बहुत अच्छी हो सकता आप डांस होता है ना कुछ भी हो सकता है अपने आपको इस वक्ति याद दिलाओ को कि अगर मैं वह कर सकता हो तो मैं यह कर सकता statistically कर सकता हो गहि सकता हूं पर्मानेंट आप कभी भी किसी भी चीज़ पर टिके नहीं रह सकते तो असान क्या है बार-बार गिर करके चलते रहना असान है बस यह मतलब है क्लियर है ना